नमस्कार सभी प्यारे विद्यार्थियों का SSC Wallah पर जीके और जीएस के बेहतरीन से प्रैक्टिस सेट में मैं कपिल चाहर आप सभी का स्वागत करता हूं। तो फटाफट से जल्दी से क्लास को ज्वाइन कीजिएगा। क्लास मैंने आपका प्रारंभ कर दिया है। ऑडियो वीडियो को क्लियर कीजिएगा, सभी लोगों को ऑडियो वीडियो क्लियर है या नहीं, आवाज और दृश्य दोनों दिखाई दे रहे हैं या नहीं, फटाफट से बताएं भाई। खुशी, मुस्कान, वॉकार, शिबू राणा, धर्मेंद्र कुमार, प्रेम कुमारी, अनोखी, और कौन कौन है भाई, चिबू, निशु यादव, अनीसा कुमारी, निधि प्रजापति, प्रेम कुमारी। चलिए सब क्लियर है। ओके भाई, सभी लोगों को गुड आफ्टरनून, सभी लोगों को नमस्कार, सभी लोगों को राय राधे, सभी लोगों को जय हिंद। फटाफट से भाई अपने सेशन को स्टार्ट करेंगे। उम्मीद है सब लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, जबरदस्त होंगे। चलिए जी, यहां पर देखिएगा आज आपका पहला प्रश्न क्या आने वाला है। प्रणाम प्रणाम भाई प्रणाम। रूपम कुमारी, पीयूष, रिया, अनीसा कुमारी, सरस्वती, अच्छा जी सरस्वती शिशु मंदिर। चलिए जी, युवराज सिंह, पूजा। चलिए अपने क्लास को स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन लगाता हूं भाई आपके लिए, बताइएगा जल्दी से क्या आंसर होने वाला है। यहाँ पर पहला क्वेश्चन आपके सामने आज का है भैया। इस क्वेश्चन को तो भैया मैं आपको इतनी बार करा चुका हूं, पोल लगाने की भी आवश्यकता नहीं है, डायरेक्ट आंसर बता देता हूं। हैदराबाद शहर मूसी नदी के किनारे है भैया, इस चीज को याद रखिएगा। हैदराबाद शहर कहां पर है? मूसी नदी के किनारे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने बताइएगा, कौन सा उपकरण भूकंप के दौरान सतह पर आने वाली तरंगों को दर्ज करता है? फटाफट से बताएं, इनमें से कौन सा इंस्ट्रूमेंट है जो भूकंप के दौरान सतह पर आने वाली तरंगों को दर्ज करता है? क्या आंसर होने वाला है, जल्दी जल्दी बताइएगा, फटाफट फटाफट बताएंगे भाई क्या आंसर होने वाला है इस क्वेश्चन का। भूकंप के दौरान सतह पर आने वाली तरंगों को क्या कहा जाता है, किनको दर्ज करने वाला यंत्र क्या कहलाता है? तो भाई देखो सिस्मोग्राफ आपको याद रखना है। सिस्मोग्राफ की अगर हम बात करें तो सिस्मोग्राफ को हिंदी में आप भूकंप मापी यंत्र के नाम से जानते हैं, जो भूकंप के दौरान आने वाली तरंगों को आ, इकट्ठा करने का या उनको दर्ज करने का काम करता है, तो उसको सिस्मोग्राफ कहते हैं। और सिस्मोग्राफ के रूप में जो सबसे प्रमुख पैमाना प्रयोग किया जाता है उस पैमाने को रिक्टर पैमाने के नाम से जाना जाता है। क्या कहा जाता है? रिक्टर पैमाना सबसे प्रमुख सिस्मोग्राफ है, ये भी आपको याद रखना है। बैरोग्राफ की बात करें तो बैरोग्राफ से क्या नापा जाता है या बैरोमीटर से क्या नापा जाता है? तो इससे आपके एटमॉस्फेरिक प्रेशर को नापा जाता है। क्या नापा जाता है इससे? एटमॉस्फेरिक प्रेशर को नापा जाता है, मतलब वायुमंडलीय दाब को मापने वाला जो यंत्र है वो है आपका बैरोग्राफ। मैनोमीटर की अगर हम बात करूं तो इससे गैसों के दाब को मापा जाता है, है ना। प्रेशर ऑफ गैसेस को जो नापा जाता है वो आपके मैनोमीटर से मापा जाता है। और क्रोनोमीटर की बात करें तो आपके समय की, आपके समय की सटीक जानकारी के लिए जिस यंत्र का प्रयोग किया जाता है उसको आप क्रोनोमीटर के नाम से जानते हैं। भाई एक चीज और बताइएगा मुझे कमेंट करके, भूकंप के दौरान उत्पन्न होने वाली तरंगें कितने प्रकार की होती हैं? जल्दी से छाप के बताओ, जब तक आंसर देख लेते हैं। बी आंसर कितने लोगों ने लगाया? तो भाई बी आंसर यहाँ पे इक्यासी परसेंट और सबसे तेज शिवम, शिवानी, अक्की, वैभव, अनीसा और गिन्नी। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने बताइए क्या होने वाला है। आरंभ में निर्वाचन आयोग एक एक सदस्यीय निकाय हुआ करता था, यानी इसमें केवल एक ही निर्वाचन आयुक्त होता था। क्या आप बता सकते हैं कि यह एक सदस्यीय निकाय वाली प्रणाली किस वर्ष तक चली थी? जल्दी से बताएं क्या आंसर होने वाला है। हाँ जी, भूकंप के दौरान उत्पन्न होने वाली तरंगें तीन प्रकार की होती हैं, जिनमें आपके पी वेव्स, एस वेव्स और एल वेव्स, तीन प्रकार की तरंगें होती हैं। यहां पर गौर कीजिएगा तो भैया अगर आपको याद है कि भैया आपके जो आ, मतदान की आयु थी 21 से घटाकर 18 वर्ष कब की गई थी, तो आप इस क्वेश्चन को भी आराम से कर पाओगे। इकसठवां संविधान संशोधन 1989 था, ठीक है। यानी कि भैया आपको याद रखना है कि चुनाव आयोग 1989 से पहले केवल एक ही चुनाव आयुक्त हुआ करते थे, वो थे मुख्य निर्वाचन आयुक्त। लेकिन उसके बाद में जब आपके मतदान की आयु को घटाकर 21 से 18 वर्ष किया गया तो भैया चुनाव आयोग का काम बढ़ गया। तो काम को निपटाने के लिए बाद में फिर अन्य निर्वाचन आयुक्तों की भी नियुक्ति होने लगी। यानी आंसर क्या हो जाएगा, 15 अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी। आंसर डी लगाइए भाई, कितने लोगों ने डी लगाया? तो यहाँ अट्ठासी परसेंट और सबसे तेज आंसर अक्की, पूजा, शिवम, रानी तुम्हें राजा, साइलेंट गर्ल, खुशी सहरावत, इनका आंसर सबसे तेज आया। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, संघीय मंत्रिमंडल का पुनर्गठन किसकी रिपोर्ट पर आधारित था? जल्दी से बताएंगे क्या आंसर होने वाला है। संघीय मंत्रिमंडल का पुनर्गठन, ठीक है, इनमें से किसकी रिपोर्ट पर आधारित था? तो गोपाल स्वामी अयंगर, टीटी कृष्णमाचारी, के एम मुंशी या बी सी रॉय। क्या आंसर होने वाला है? फटाफट फटाफट बताइएगा भाई। आपके यहाँ पर देखिएगा प्रशासनिक आयोगों का गठन किया गया है, एडमिनिस्ट्रेटिव कमीशन आपके यहाँ बनाए गए हैं जिन्होंने समय समय पर अपनी रिपोर्ट दी है, और उनमें से एक जो आयोग था उसमें कृष्णमाचारी के द्वारा संघीय मंत्रिमंडल के पुनर्गठन पर अपनी रिपोर्ट दी गई थी। आंसर क्या लग जाएगा? B answer. बी आंसर यहाँ पर 21 परसेंट लोगों का रहा और इनमें सबसे तेज अक्की, साइलेंट गर्ल, खुशी, मिस्टीरियस, शिबू और रानी, ठीक है, इनका आंसर सबसे तेज आया। भाई एक चीज देखिएगा, वैसे तो कई सारे प्रशासनिक आयोगों ने आपके मंत्रिमंडल के पुनर्गठन की सिफारिश की थी, जिनमें हनुमंतैया, ठीक है, हनुमंतैया जो आपके कमीशन था उसके द्वारा भी किया गया था, लेकिन यहां पर क्योंकि ऑप्शन इस प्रकार के हैं तो आंसर आपको कृष्णमाचारी लगाना है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, केंद्रीय मंत्रिपरिषद के त्यागपत्र के उपरांत निम्नांकित में से कौन सी एक सही स्थिति नहीं है? बताएं भाई। पहला, राष्ट्रपति शासन लागू हो जाएगा, राष्ट्रपति वैकल्पिक व्यवस्था बनने तक उन्हें बने रहने के लिए कहेंगे। तीसरा, वैकल्पिक व्यवस्था से अभिप्राय है कि यथासंभव शीघ्र नई सरकार के गठन हेतु आम चुनाव कराया जाए। या चौथा, अपदस्थ मंत्रिपरिषद अपने पद पर नई सरकार बनने तक अपने पदभार का निर्वाह करती रहेगी। क्या आंसर होने वाला है जल्दी से बताइएगा।
अगर भैया केंद्रीय मंत्रिपरिषद के त्यागपत्र देने के उपरांत निम्नांकित में से कौन सी एक सही स्थिति नहीं है? तो भैया यहां पर एक चीज देखिएगा कि आपको क्या याद रखना है कि भैया राष्ट्रपति शासन तो तब लागू होता है ना जब राज्यपाल के द्वारा ये सिफारिश की जाती है कि राज्य के अंदर राज्य के अंदर संवैधानिक तंत्र विफल हो गया है, तभी राष्ट्रपति वहां राष्ट्रपति शासन लगाते हैं। लेकिन केंद्रीय मंत्रिपरिषद यदि अपनी मर्जी से त्यागपत्र दे रही है तो उस स्थिति में फिर नए चुनावों की स्थिति बनेगी। यहां पर क्या आंसर हो जाएगा? ए आंसर हो जाएगा। देखते हैं भाई कितने लोगों ने लगाया, तो सैंतालीस परसेंट और सबसे तेज अक्की, प्रिंस, अंशिका, शिवानी, रिया और साहिल। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइएगा भारत में सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश कितने वर्ष की आयु तक अपने पद पर बने रहेंगे? <coughs> जी क्या आंसर होने वाला है? सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश अधिकतम कितने वर्ष तक अपने पद पर बने रहते हैं? ऑप्शन में 50 दे रखा है, बावन दे रखा है, 60 दे रखा है और पैंसठ दे रखा है। तो आपको याद रखना है भैया सर्वोच्च न्यायालय का प्रत्येक न्यायाधीश जो होता जो होता है वो अधिकतम पैंसठ वर्ष की आयु तक अपना पद ग्रहण करते हैं। यानी आंसर यहाँ पर क्या लगने वाला है? डी आंसर यहाँ पर लगने वाला है। और देख लेते हैं भाई डी आंसर लगाने वालों की संख्या क्या रही, तो डी आंसर छियासी परसेंट लोगों का रहा, जिनमें सबसे तेज अक्की, शिवम, शिवानी, साइलेंट और मिस्टीरियस और रिया। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है, बताइएगा निम्नलिखित में से कौन सा पानी में घुलनशील विटामिन है? ठीक है, चलिए बताइए भैया। अब आप लोगों का जो लीडर बोर्ड होगा वो एंड में जाकर मैं बताऊंगा कि कौन पहले नंबर पर रहा, कौन दूसरे पर, यानी टॉप टेन के नाम एंड में बताऊंगा। अब यहां पर बार बार नाम बताने की आवश्यकता नहीं है, केवल पोल लगाया जाएगा लेकिन रिजल्ट एंड में आएगा। ठीक है, यहां पर देखिएगा क्या कह रहा है, कौन सा पानी में घुलनशील विटामिन है। तो भैया पानी में घुलनशील विटामिन में आपको याद रखना है कि विटामिन बी और विटामिन सी ये दोनों जो होती हैं ये पानी में घुलनशील होती हैं। बाकी ए डी ई के जो हैं ये आपकी वसा में घुलनशील होती हैं। तो यहां पर आंसर क्या लगने वाला है? ए आंसर लगने वाला है। ठीक है, ए आंसर लग जाएगा यहाँ पर। अच्छा जल्दी से कमेंट करके बताओ विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है? विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है जल्दी से बताइएगा। यहाँ ए आंसर कितने लोगों का रहा, तो पचासी परसेंट। चलिए विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है? बहुत बढ़िया की रिकेट्स। ठीक है, रिकेट्स नामक रोग जो है वो विटामिन डी की कमी से। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, वर्ष 1528 में बाबर ने चंदेरी में निम्नलिखित में से किसे पराजित किया? जल्दी से बताएं। वर्ष 1528 में बाबर ने चंदेरी के युद्ध में किसे हराया था? मोहम्मद लोदी को, इब्राहिम लोदी को, बप्पा रावत को या मेदिनी राय को?
तो भैया बाबर के द्वारा चार ही युद्ध लड़े गए थे, सबको पता है। 1526 1526 में पानीपत का प्रथम युद्ध, 1527 खानवा का युद्ध, 1528 चंदेरी का युद्ध और 1529 घाघरा का युद्ध। तो भैया 1528 में बाबर ने जो चंदेरी का युद्ध लड़ा था उसमें उसने मेदिनी राय को हराया था। किसे हराया था? मेदिनी राय, यानी आंसर डी लगेगा। कितने लोगों ने लगाया? तो चौरासी परसेंट। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, अष्टमुड़ी झील इनमें से किस जगह पर है? बताएं भाई, अष्टमुड़ी झील इनमें से किस राज्य में स्थित है? तमिलनाडु राज्य में, उड़ीसा में, केरल में या आंध्र प्रदेश में? जल्दी से बताइएगा क्या आंसर होने वाला है, फटाफट फटाफट बताएंगे सभी बहादुर। बड़ा आसान सा क्वेश्चन है भैया, पूछा जा रहा अष्टमुड़ी झील इनमें से किस राज्य में स्थित है? तो भैया जल्दी से यहाँ पर क्या आंसर लगा देना है आपको, केरला लगा देना है। केरला में अष्टमुड़ी झील स्थित है, यह आपको याद रखना है, ठीक है। आंसर यहाँ पर क्या लग जाएगा? सी आंसर लग जाएगा। कितने लोगों ने लगाया? तो पिचासी परसेंट लोगों का आंसर करेक्ट रहा। भाई जल्दी से कमेंट करके बताइए चाड झील कहां पर स्थित है? चाड झील, नासिर झील, ठीक है। चाड झील कहां पर है और नासिर झील कहां पर है, जल्दी से बताओ। चाड झील और नासिर झील ये कहां पर स्थित है, जल्दी से बताइएगा। चाड और नासिर, बहुत बढ़िया अक्की ठाकुर, यहां पर अक्की ठाकुर का सबसे पहला आंसर आया, दूसरा आंसर मिस्टीरियस का आया है अफ्रीका। चाड और नासिर झील कहां पर है? तो यह अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है, यह आपको याद रखना है, ठीक है, ये चीज आपको याद रखना है। अच्छा जल्दी से कमेंट करके बताओ आसवान और अस्यूत बांध किस देश में है? आसवान और अस्यूत बांध किस देश में स्थित है? क्या आंसर होने वाला है? आसवान और अस्यूत बांध कहां पर स्थित है, फटाफट से बताइएगा। बिल्कुल भैया नील नदी पर है, ठीक है, किस पर है? नील नदी पर है और भैया मिस्र देश के बॉर्डर पर स्थित है, यह आपको याद रखना है। आंसर यहां पर यहां पर लग गया सी। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, संविधान की पहली अनुसूची में किस चीज का वर्णन किया गया है? जल्दी से बताओ, संविधान की पहली अनुसूची में किस चीज का वर्णन किया गया है? भारतीय राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के नामों का, संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची का, संविधान में वर्णित भाषाओं का, नगर पालिका की व्यवस्था का। तो नगर पालिका की व्यवस्था किसमें आती है? तो आपको पता है भैया शेड्यूल बारह, ठीक है। अगर संविधान में वर्णित भाषाएं पूछी जाएं तो भाषाओं का उल्लेख कहां पर है? तो शेड्यूल आठ में है, ठीक है। अगर संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची की बात करें तो इसका उल्लेख शेड्यूल सात में है। और अगर हम बात करते हैं शेड्यूल वन की, तो शेड्यूल वन में भारतीय राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों के नामों का उल्लेख है। यानी आंसर क्या होने वाला है? ए आंसर होने वाला है। जल्दी से यहां पर देखते हैं ए आंसर कितने लोगों का रहा, तो भाई पचानवे परसेंट का ए आंसर रहा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइएगा संविधान के प्रारंभ में अनुसूचियों की संख्या कितनी थी? बताएं, संविधान के प्रारंभ में अनुसूचियों की संख्या कितनी थी?
भाई एक चीज देखिएगा, अगर हम संविधान के प्रारंभ की बात करते हैं तो संविधान के प्रारंभ में आपको पता है आपके यहाँ पर टोटल अनुसूचियों की संख्या जो थी वो थी आठ, है ना। नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं ये बाद में जुड़ गई। नौ में क्या है, अनुसूची नौ में क्या है, तो भूमि सुधार यानी लैंड रिफॉर्म से संबंधित कानून। आपके अनुसूची दस में क्या है, तो दल बदल निरोधी कानून जिसको एंटी डिफेक्शन लॉ कहते हैं। अनुसूची ग्यारह में क्या है, तो पंचायत, और अनुसूची बारह में क्या है, तो अनुसूची बारह में नगर पालिकाओं से संबंधित प्रावधान किए गए हैं। यहां पर आंसर क्या लगने वाला है, सी आंसर लगने वाला है। कितने लोगों ने लगाया, तो इक्यानवे परसेंट का आंसर सी रहा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइएगा अनुसूचित जाति तथा जनजाति क्षेत्रों के बारे में उपबंध किया गया है कहां पर, अनुसूची तीन में, अनुसूची पांच में, अनुसूची चार में या अनुसूची छह में? क्या आंसर होने वाला है, जल्दी जल्दी फटाफट फटाफट बताएंगे भाई क्या आंसर होने वाला है इस क्वेश्चन का। यहां पर कह रहा अनुसूचित जाति और जनजाति क्षेत्रों के बारे में उपबंध कहां पर किया गया है, तो भैया यहां पर क्या लगने वाला है, ठीक है कि भैया देखिए यहां पर कई लोग अनुसूची छह लगा रहे हैं, तो अनुसूची छह के अंतर्गत आपके उत्तर भारत के, है ना, असम और आपके जो असम, मेघालय, त्रिपुरा और आपका एक है मिजोरम, ठीक है, इनकी जनजातियों का उल्लेख है। लेकिन अनुसूची पांच में, क्योंकि यहां पर केवल अनुसूचित जाति और जनजाति क्षेत्रों की बात की गई है, तो आंसर यहां पर क्या लगेगा, अनुसूची पांच यानी कि बी आंसर। कितने लोगों ने लगाया, तो सतासी परसेंट। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताएं भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत लोकसभा में अनुसूचित जातियों और जनजातियों के लिए आरक्षण दिया गया? अनुच्छेद तीन सौ तीस, अनुच्छेद तीन सौ बत्तीस, अनुच्छेद तीन सौ पैंतालीस, अनुच्छेद दो सौ बाईस। क्या आंसर होगा, जल्दी जल्दी से बताएंगे भैया क्या आंसर होने वाला है। तो भैया यहां पर याद रखिएगा कि अगर मैं बात करता हूं, ये दोनों ही अनुच्छेद काफी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अनुच्छेद तीन सौ तीस में आपको याद रखना है लोकसभा में आपके अनुसूचित जाति और जनजाति के लोगों को आरक्षण दिया गया है, और अनुच्छेद तीन सौ बत्तीस जो है उससे राज्य की विधानसभाओं में legislative assembly of the state में आपके अनुसूचित जाति और जनजातियों को आरक्षण दिया गया है। यहां पर हमसे लोकसभा में पूछा गया है, इसलिए आंसर क्या लग जाएगा, ए आंसर। ए आंसर कितने लोगों ने लगाया, तो भैया बानवे परसेंट लोगों का आंसर ए रहा है। भाई जल्दी से कमेंट करके बताइएगा, एक क्वेश्चन है मेरा आपसे, जल्दी से मुझे बताएंगे कि अगर आपसे पूछा जाए आर्टिकल टू में क्या लिखा है, जल्दी से बताओ अनुच्छेद दो में क्या है, अनुच्छेद दो में क्या है, अनुच्छेद दो में क्या है, जल्दी से बताओ। अनुच्छेद दो में किस चीज का उल्लेख है?
बस यहीं पर एक चीज देखेगा, अनुच्छेद दो में क्या है, तो नए राज्यों का प्रवेश, एडमिशन ऑफ न्यू स्टेट्स। और आर्टिकल थ्री पूछेगा तो आर्टिकल थ्री में क्या है, तो फॉर्मेशन ऑफ न्यू स्टेट्स। दोनों में अंतर समझिएगा। आर्टिकल टू में नए राज्यों का प्रवेश है, मतलब कोई राज्य आज के हमारे भारत में नहीं है, बाहर से आके हमारे यहां मिलना चाहता है तो अनुच्छेद दो। और अगर कोई राज्य पहले से आपके यहाँ है और एक राज्य से दो राज्य, दो राज्यों से एक राज्य, नाम बदला जाए, सीमाएं बदली जाए, तो वो अनुच्छेद तीन से की जाएंगी। जल्दी से कमेंट करके बताओ, भाग नौ बी ये किससे संबंधित है? भाग नौ बी ये किस चीज से संबंधित है, जल्दी से कमेंट करके बताओ। अभी SSC के एग्जाम में पूछा गया था। भाग नाइन बी ये किस चीज से संबंधित है? बहुत बढ़िया, अक्की ठाकुर का सबसे पहले आंसर आया भाई, कोऑपरेटिव और आपके एसोसिएशन, कोऑपरेटिव एसोसिएशन जिनको हम लोग क्या बोल देते हैं, सहकारिता से संबंधित है। भाग नौ की बात करें तो भाग नौ आपके पंचायतों से है, और भाग नौ ए की बात करें तो ये आपका नगर पालिकाओं यानी म्यूनिसिपालिटी से संबंधित है। ठीक है, तो तीनों को याद रखिएगा, तीनों ही आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। जल्दी से बताएं, निर्वाचन का उल्लेख किस अनुच्छेद में? निर्वाचन का उल्लेख, इलेक्शन का उल्लेख किसमें है? इलेक्शन का उल्लेख किसमें है, जल्दी से बताएं। इलेक्शन का उल्लेख भाग पंद्रह अनुच्छेद तीन सौ चौबीस, अनुच्छेद तीन सौ चौबीस में निर्वाचन आयोग का उल्लेख है। अगर केवल ये कहे कि चुनावों का उल्लेख, निर्वाचन का उल्लेख कहां पर है, तो आपके भाग पंद्रह के अंतर्गत है। ठीक है, अच्छा, संविधान संशोधन यानी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, इसका उल्लेख संविधान के किस भाग में है, जल्दी से बताओ। हाँ, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ है, भाग कौन सा है? अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ भाग बीस। बहुत बढ़िया। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइएगा क्या होने वाला है। सेब में इनमें से कौन सा अम्ल पाया जाता है? बताओ, सेब में इनमें से कौन सा अम्ल पाया जाता है? ऑप्शन में आपको मैलिक अम्ल, नाइट्रिक अम्ल, फॉर्मिक अम्ल, सल्फ्यूरिक अम्ल दे रखा है। क्या आंसर होने वाला है? तो भाई यहां पर एक चीज याद रखिएगा आप कि अगर हम सेब की बात करते हैं या इसकी जगह पर पके हुए केले में, ठीक है, सेब या पके हुए केले में जो आपके अम्ल पाया जाता है वो आपका कौन सा है, तो वो मैलिक अम्ल है, याद रखिएगा। आंसर क्या होने वाला है? ए आंसर होने वाला है। देखते हैं भाई ए आंसर लगाने वाले लोगों की संख्या, ए आंसर कितने लोगों ने लगाया, फटाफट से जल्दी से देख लेते हैं। तो बानवे परसेंट का ए आंसर रहा। अगला क्वेश्चन आपके सामने बताएं, निम्न में से किसे कोशिका की ऊर्जा मुद्रा के रूप में जाना जाता है? Adenosine diphosphate, adenosine triphosphate, glycine triphosphate, adenosine phosphate. बताइए क्या आंसर है?
Energy currency of the cell किसको कहा जाता है? Energy currency of the cell किसको कहा जाता है? अच्छा, यहां पर एक और क्वेश्चन है मेरा आपसे, जल्दी से छाप के बताइएगा। सुसाइड बैग किसको कहा जाता है? सेल का, कोशिका का सुसाइड बैग किसको कहा जाता है? जल्दी से छाप के बताओ। यहां पर आंसर देख लेते हैं क्या होने वाला है। एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, जिसको आप लोग एटीपी के नाम से जानते हैं, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, ठीक है। इसके अलावा सुसाइड बैग किसको कहा जाता है? तो लाइसोसोम को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? लाइसोसोम को कहा जाता है। जल्दी से कमेंट करके बताइएगा, ऊर्जा, ऊर्जा गृह यानी कि कोशिका का ऊर्जा गृह, पावर हाउस किसको कहा जाता है? यहां पर आंसर क्या होने वाला है? बी आंसर कितने लोगों ने लगाया? तो इक्यासी परसेंट। ऊर्जा का आपके ऊर्जा घर, कोशिका का ऊर्जा घर, पावर हाउस किसको कहते हैं? बहुत बढ़िया भाई, माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया जो है उसको क्या कहा जाता है? Power house of the cell. अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइए भारतीय संविधान भारत के राष्ट्रपति को अधिकार नहीं देता है, बताइए इनमें से कौन सा अधिकार भारत के राष्ट्रपति के पास नहीं है? पहला, प्रधानमंत्री की नियुक्ति का, राज्यों के मुख्यमंत्री की नियुक्ति का, रक्षा बलों का सर्वोच्च कमांडर होने का, देश के किसी भाग में आपातकालीन स्थिति लागू करने का। तो भैया यहां पर एक चीज गौर कीजिएगा कि भैया आपके राज्यों के मुख्यमंत्री जो होते हैं, राज्यों के मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल करता है, राष्ट्रपति नहीं करता। आंसर क्या हो जाएगा? बी आंसर हो जाएगा। कितने लोगों ने बी आंसर लगाया देख लेते हैं भाई। तो बी आंसर यहां सत्तर परसेंट लोगों का रहा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइए कंपनी के कर्मचारियों के उपहार लेने पर प्रतिबंध कब लगा दिया गया? बताइए किस एक्ट के द्वारा, किस अधिनियम के द्वारा यह कहा गया था कि भैया कंपनी के कर्मचारियों के द्वारा भारतीयों से किसी भी प्रकार का इनाम या उपहार नहीं लिया जाएगा। होता क्या था भैया कि भैया कंपनी के कर्मचारी दिनों दिन रातों रात मतलब अमीर होते जा रहे थे। और यहां पर आपको याद होगा आपके यहां पर रेगुलेटिंग एक्ट 1773 लाया गया था, उसके द्वारा कंपनी में यही कहा गया था कि कंपनी में फैले भ्रष्टाचार को दूर करने के लिए, और इसी के द्वारा कलकत्ता में एक सुप्रीम कोर्ट की स्थापना भी की गई थी। और इसी में यह कहा गया था कि कंपनी का कोई भी कर्मचारी भारतीयों से किसी प्रकार का कोई उपहार नहीं लेगा। आंसर क्या हो जाएगा? ए आंसर कितने लोगों ने लगाया? तो बहत्तर परसेंट का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, दास प्रथा को असंवैधानिक घोषित कब किया गया? बताइए दास प्रथा को असंवैधानिक कब घोषित किया गया था? सत्रह सौ तिहत्तर में, चौरासी में, अठारह सौ तेरह में या अठारह सौ तैंतीस में? क्या आंसर होने वाला है? दास प्रथा को अवैधानिक कब घोषित किया गया था?
तो भैया ये चीज देखिएगा, अगर हम इस समय की बात करते हैं तो इस समय पर भारत में दास प्रथा जो थी एक कुप्रथा चली आ रही थी। और याद रखिएगा 1833 का एक्ट, 1833 के एक्ट के द्वारा दास प्रथा को भारत में असंवैधानिक या अवैधानिक घोषित कर दिया गया, इलीगल घोषित कर दिया गया। आंसर क्या हो जाएगा? डी आंसर कितने लोगों ने लगाया? तो पिचासी परसेंट। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, स्वतंत्रता के बाद पहला विधि आयोग कब स्थापित किया गया? जल्दी से बताएं। स्वतंत्रता के बाद पहला विधि आयोग कब गठित हुआ था? स्वतंत्रता के बाद पहला विधि आयोग कब बना था? जल्दी जल्दी बताना है भाई, यही गड़बड़ कर रहे हो। यहां पर मैं देख रहा हूं ज्यादातर लोगों का आंसर मुझे सी दिखाई दे रहा है, हैं? अरे भैया 1955 है। 1955 में आपको याद रखना है एमसी सीतलवाड़। कौन याद रखना है? एमसी सीतलवाड़ की अध्यक्षता में आपके यहां पर स्वतंत्रता के बाद पहला विधि आयोग का गठन किया गया था। अच्छा, पहला विधि आयोग कौन सा था? जल्दी से कमेंट करके बताओ। जब तक यहां पर आंसर बी देखते हैं कितने लोगों का रहा। लो जी, एक भी व्यक्ति ने बी आंसर नहीं दिया, भेड़ चाल स्टार्ट हो गई। इसका मतलब सत्तानवे परसेंट विद्यार्थी जो हैं वो केवल और केवल सी पर चले गए 1950। अरे याद रखिएगा, आगे से आगे से याद रखिएगा कि आपके यहां पर पहला स्वतंत्रता के बाद पहला विधि आयोग 1955 में बना था, एमसी सीतलवाड़ इसके अध्यक्ष थे। यहां पर आंसर भैया किसी ने दिया ही नहीं है तो बताएं क्या। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने है, पोर्टफोलियो सिस्टम विभागीय प्रणाली की शुरुआत कब की गई? बताइए। पोर्टफोलियो सिस्टम यानी विभागीय प्रणाली की शुरुआत कब हुई थी? पोर्टफोलियो सिस्टम विभागीय प्रणाली की शुरुआत भारत में किस अधिनियम से की गई थी? ये क्वेश्चन तो मैं एक आध बार आप लोगों से पूछ भी चुका हूं। तो भैया यहां पर सही आंसर क्या होने वाला है? तो आपको याद होगा 1861 का अधिनियम, ठीक है। 1861 के अधिनियम के द्वारा भारत में पोर्टफोलियो सिस्टम यानी विभागीय प्रणाली की शुरुआत हुई थी। भाई सरकार के अंदर जैसे आज की डेट में विभाग होते हैं कि वित्त विभाग, रक्षा विभाग, इस तरीके से पहली बार 1861 में अंग्रेजों के समय पर व्यवस्था बनाई गई थी कि गवर्नमेंट जो होगी, गवर्नमेंट के अंदर विभागों का निर्माण किया जाएगा। यहां पर आंसर क्या होने वाला है? सी आंसर होने वाला है। एक और चीज बता दूं, विभागीय प्रणाली को इंट्रोड्यूस कराने वाला जो आपके गवर्नर जनरल था उसका नाम था लॉर्ड कैनिंग, इसका नाम भी याद रखिएगा। यहां पर आंसर सी भैया कितने लोगों ने लगाया है? तो 88% का आंसर सी रहा। अगला क्वेश्चन बताएं, अस्थि सुषिरता या ऑस्टियोपोरोसिस बीमारी से मानव शरीर का कौन सा भाग प्रभावित होगा? बताइए, हड्डियां, फेफड़े, मस्तिष्क या गुर्दे? क्या आंसर होने वाला है? ऑस्टियोपोरोसिस जो बीमारी होती है इससे मानव शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है?
क्या आंसर होने वाला है फटाफट बताइएगा जल्दी से। ऑस्टियोपोरोसिस बीमारी ये किस चीज से संबंधित है? तो भैया एक चीज देखिएगा, ऑस्टियोपोरोसिस बीमारी की अगर हम बात करें तो हिंदी में नाम पता पड़ रहा है अस्थि। अस्थि का मतलब क्या होता है? हड्डियां। ये रोग भैया हड्डियों से संबंधित होता है। इस रोग में क्या हो जाता है कि मनुष्य की हड्डियां जो होती हैं वो कमजोर हो जाती हैं, तो उस रोग को क्या कहते हैं? उसे ऑस्टियोपोरोसिस के नाम से जाना जाता है। और आंसर ए लगाइए, कितने लोगों ने लगाया? तो तिरानवे परसेंट। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइएगा श्रीलंका की सबसे लंबी नदी का नाम क्या है? श्रीलंका की सबसे लंबी नदी का नाम क्या है? फटाफट से बताइएगा। श्रीलंका की सबसे लंबी नदी का नाम क्या है? और जल्दी से कमेंट करके बताइएगा मिट्टी का अध्ययन किस विज्ञान में किया जाता है? मिट्टी का अध्ययन, स्टडी ऑफ सॉइल, किस विज्ञान में किया जाता है? जल्दी से बताइएगा। यहां पर श्रीलंका की सबसे लंबी नदी देख लेना भैया, इसका नाम है महावेली। क्या नाम है इसका? महावेली गंगा के नाम से जानी जाती है और ये श्रीलंका की सबसे लंबी नदी है। ठीक है, यहाँ पर मिट्टी की अगर बात करें तो मिट्टियों का अध्ययन किस विज्ञान में किया जाता है? तो पेडोलॉजी आपको याद रखना है। क्या नाम रखना है? पेडोलॉजी आपको याद रखना है। सी आंसर देख लेते हैं कितने लोगों का रहा, तो भाई तिरानवे परसेंट। भाई जल्दी से कमेंट करके मुझे बताइएगा कि अगर आपसे पूछा जाता है पर्वतों का अध्ययन किस विज्ञान में किया जाता है, स्टडी ऑफ माउंटेन्स किस विज्ञान में किया जाता है, तो क्या लगाओगे? स्टडी ऑफ माउंटेन्स को क्या कहा जाता है? स्टडी ऑफ माउंटेन्स या पर्वतों का अध्ययन क्या कहलाता है? बहुत बढ़िया वैभव, बहुत बढ़िया। ठीक है, क्या कहलाता है? ओरोलॉजी कहलाता है। क्या कहलाता है भाई? ओरोलॉजी कहलाता है, याद रखिएगा, ये चीज आपको याद रखनी है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइएगा क्या होने वाला है। ये रहा क्वेश्चन, भारत सरकार तथा एक या एक से अधिक राज्यों के बीच उत्पन्न विवाद का मामला सर्वोच्च न्यायालय के किस क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आता है? प्रारंभिक क्षेत्राधिकार, जिसको हम लोग आपके ओरिजिनल ज्यूरिडिक्शन भी कह देते हैं, ओरिजिनल ज्यूरिडिक्शन। दूसरा है अपीलीय क्षेत्राधिकार, अपेलेट ज्यूरिडिक्शन, परामर्शी यानी काउंसलिंग ज्यूरिडिक्शन और अभिलेख यानी कि रिकॉर्ड, ठीक है, कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड। यहां पर कह रहा है भारत सरकार एक या एक से अधिक राज्यों के बीच में उत्पन्न विवाद, मतलब अगर इंडियन गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट इन दोनों के बीच में झगड़ा हो जाता है तो ये मामला सुप्रीम कोर्ट में जब पहुंचेगा तो ये सुप्रीम कोर्ट के किस ज्यूरिडिक्शन में आएगा? तो याद रखिएगा ये प्रारंभिक क्षेत्राधिकार का विषय होता है, मतलब इसकी सुनवाई सुप्रीम कोर्ट में ही की जा सकती है। आंसर यहां पर क्या होने वाला है? ए आंसर। कितने लोगों ने लगाया? बासठ परसेंट। अगला क्वेश्चन आपके सामने बताइएगा, निम्नांकित में से भारतीय संविधान सभा का अध्यक्ष कौन था? भाई आसान सा क्वेश्चन है, जल्दी से पटक दो इसे।
आसान सा क्वेश्चन है, जल्दी से पटकने का काम करेंगे इसे और जल्दी से मुझे कमेंट करके बताइएगा राष्ट्रपति की क्षमादान शक्तियों का उल्लेख किस अनुच्छेद में? राष्ट्रपति की क्षमादान शक्तियों का उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है? जल्दी से छाप कर बताइएगा। बहुत बढ़िया भाई, यहां पर याद रखिएगा राष्ट्रपति की क्षमादान शक्तियों का उल्लेख आपके संविधान के आर्टिकल 72 के अंतर्गत किया गया है। ठीक है, जल्दी से बताइएगा भैया राष्ट्रपति की शपथ का उल्लेख किस अनुच्छेद में? राष्ट्रपति की ओथ का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? राष्ट्रपति की शपथ, बहुत बढ़िया। यहां पर क्या होने वाला है? अनुच्छेद 60। ठीक है, अनुच्छेद 60 में आपके राष्ट्रपति की शपथ। अगला क्वेश्चन है मेरा आपसे कि राष्ट्रपति भैया सुप्रीम कोर्ट से किसी भी प्रकार की कानूनी सलाह मांग सकते हैं, लीगल एडवाइस मांग सकते हैं, ये किस अनुच्छेद में लिखा है? ये किस अनुच्छेद में है? आर्टिकल 143। ठीक है, अनुच्छेद 143 के तहत भैया राष्ट्रपति को यह अधिकार है कि किसी भी प्रकार का लीगल एड या लीगल एडवाइस अगर उसे चाहिए होते हैं तो वो सुप्रीम कोर्ट से मांग सकते हैं, और लेकिन सुप्रीम कोर्ट का दिया गया फैसला जो होगा उसे मानने के लिए राष्ट्रपति बाध्य नहीं होते। जल्दी से बताइए राष्ट्रपति द्वारा निकाला गया अध्यादेश किस अनुच्छेद में है? राष्ट्रपति द्वारा निकाला गया अध्यादेश किस अनुच्छेद में आता है? ऑर्डिनेंस। राष्ट्रपति द्वारा निकाला गया अध्यादेश, बहुत बढ़िया शिवम जी। आर्टिकल 123, आर्टिकल 123 जो है उसमें भैया राष्ट्रपति के द्वारा निकाले गए अध्यादेश के बारे में उल्लेख मिलता है। ठीक है, चलिए यहां पर क्या आंसर होने वाला है? तो भैया संविधान सभा का अध्यक्ष कौन हो जाएगा? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हो जाएंगे। आंसर यहां पर ए लगाइए, ए आंसर कितने लोगों ने लगाया? तो यहाँ सत्तानवे परसेंट का ए आंसर रहा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, भारतीय संविधान की प्रारूपण समिति के अध्यक्ष कौन थे? भाई आसान सा क्वेश्चन है, जल्दी से पटकने का काम करें, जल्दी जल्दी से भैया क्वेश्चन को पटकने का काम करेंगे। आसान सा क्वेश्चन आ गया है आपके लिए। संविधान सभा की जो प्रारूपण समिति थी, ड्राफ्टिंग कमेटी थी, उसके अध्यक्ष का नाम सभी लोगों को पता होगा, मेरे हिसाब से दिक्कत नहीं होनी चाहिए, डॉक्टर बी आर अंबेडकर। कौन थे भैया? डॉक्टर बी आर अंबेडकर, आपको यहां पर याद रखना है। ठीक है, जल्दी से मुझे कमेंट करके बताएं आयर झील कहां पर स्थित है? आयर झील किस देश में स्थित है? जल्दी से बताइएगा। आयर झील किस देश में स्थित है? जल्दी जल्दी बताएं। आयर झील किस देश में स्थित है? जल्दी जल्दी बताएंगे। संताक्षी शुक्ला ने सबसे पहला आंसर मुझे दिया है। आयर झील कहां पर स्थित है भैया? ऑस्ट्रेलिया में स्थित है। कहां पर है? ऑस्ट्रेलिया में स्थित है। जल्दी से बताइएगा भैया विश्व का सबसे ठंडा स्थान कौन सा है? विश्व का सबसे ठंडा स्थान कौन सा है? जल्दी से बताइएगा। विश्व का सबसे ठंडा स्थान कौन सा है?
साइबेरिया, साइबेरिया में भी कौन सा है? बरखोयांस्क, ठीक है। बरखोयांस्क जो है ये आपके विश्व का सबसे ठंडा स्थान माना जाता है, ठीक है। यहां पर देखते हैं भैया आंसर क्या हो गया है। ए आंसर कितने लोगों ने लगाया? बानवे परसेंट लोगों का आंसर ए रहा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइए सबसे बड़ा संविधान किस देश का है? भाई आसान सा क्वेश्चन, विश्व में सबसे बड़ा संविधान किस देश का है? तो ये तो भाई सब लोगों को पता होगा, ये तो सब लोगों को पता होगा, मेरे हिसाब से दिक्कत नहीं होनी चाहिए। यहां पर कह रहा विश्व में सबसे बड़ा संविधान किस देश को माना जाता है? तो भैया किसको है यहाँ पर? भारत, ठीक है। याद रखिएगा भारत का संविधान विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। आंसर यहाँ पर क्या होने वाला है? ए आंसर होने वाला है। और देखते हैं भाई ए आंसर कितने लोगों ने लगाया, तो इक्यानवे परसेंट लोगों ने ए आंसर लगाया है। जल्दी से कमेंट करके बताइएगा राजभाषा का उल्लेख संविधान के किस भाग में किया गया है? ऑफिशियल लैंग्वेज का उल्लेख संविधान के किस भाग में किया गया है? फटाफट से बताएं। राजभाषा का उल्लेख संविधान के किस भाग में किया गया है? बहुत बढ़िया भाई, आर्टिकल भाग सत्रह, भाग सत्रह आपको याद रखना है। भाग सत्रह के अंतर्गत आपके राजभाषा का उल्लेख है। अच्छा, आपातकालीन उपबंध यानी इमरजेंसी का उल्लेख किस भाग में किया गया है? आपातकाल किस भाग में है? शिवम, बहुत बढ़िया। यहां पर पार्ट 18 आपको याद रखना है, भाग 18 अंतर्गत, ठीक है। भाग 18 में क्या है? तो आपातकाल का उल्लेख भाग 18 के अंतर्गत किया गया है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइएगा हमारे संवैधानिक इतिहास में 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास महत्वपूर्ण दिन है, क्यों? बताइए क्यों है? पहला, भारत ने इस दिन पूर्ण स्वतंत्रता की शपथ ली थी। दूसरा, इस दिन संविधान अंगीकार किया गया था। इस दिन भारत गणतंत्र बना था और इस दिन संविधान में पहला संशोधन पारित किया गया था। बताइए क्या आंसर होने वाला है, क्या आंसर होने वाला है? फटाफट फटाफट बताएंगे भैया। चलिए यहां पर एक क्वेश्चन है मेरा आपसे, जल्दी से बताइएगा कि भैया भारत के लिए एक विधायिका का गठन किस अधिनियम के द्वारा किया गया था? भारत के लिए एक विधायिका लेजिस्लेचर का गठन किस अधिनियम से किया गया था? जल्दी से बताइएगा क्या आंसर होने वाला है। अक्की जी और सोच के बताइए भाई। यहां पर आंसर मैं आपको बता देता हूं, संवैधानिक इतिहास में 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास का दिन क्यों महत्वपूर्ण है? तो भाई इस दिन आपके संविधान को क्या किया गया था? एडॉप्ट किया गया था, अंगीकार किया गया था। और भैया भारत के लिए एक लेजिस्लेचर का गठन जो किया गया था ये आपके अठारह सौ तिरपन के एक्ट से किया गया था। किससे किया गया था? अठारह सौ तिरपन के एक्ट से भारत के लिए एक सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली का गठन किया गया था। आंसर यहां पर क्या हो जाएगा? बी आंसर हो जाएगा। और बी आंसर देखते हैं भाई कितने लोगों ने लगाया, तो 90%। अच्छा जल्दी से मुझे कमेंट करके बताएं कि भारत सचिव इंडिया सेक्रेटरी का जो पद था, इसका गठन, इसका सृजन कब किया गया था? भारत सचिव इंडिया सेक्रेटरी नाम से नया पद कब बनाया गया था? जल्दी से बताओ, इंडिया सेक्रेटरी नाम से नया पद कब बनाया गया था? बहुत बढ़िया, अठारह सौ अट्ठावन। कब? अठारह सौ अट्ठावन। अच्छा पहला मतलब पहला व्यक्ति कौन था जो भारत सचिव के पद पर बैठा था? भारत सचिव के पद पर बैठने वाला पहला व्यक्ति कौन था? भारत सचिव के पद पर बैठने वाला पहला व्यक्ति अक्की ठाकुर स्टैनले, बहुत बढ़िया। कौन था? लॉर्ड स्टैनले का नाम याद रखना है। भारत सचिव के पद पर बैठने वाला पहला व्यक्ति जो था उसका नाम क्या था? लॉर्ड स्टैनले उसका नाम था। ठीक है, आगे की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन भैया बताइएगा यहाँ पर, भारत का पहला गवर्नर जनरल कौन था? जल्दी से बताएं, भारत का पहला गवर्नर जनरल कौन था? Warren Hastings, Lord William Bentinck, Lord Mountbatten और लॉर्ड केनिंग। क्या आंसर होने वाला है? भारत का पहला गवर्नर जनरल कौन था? तो भैया देखिए पहला गवर्नर जनरल पूछा जा रहा है, ठीक है, और कहां का? भारत का। तो भारत का पहला गवर्नर जनरल किसे बनाया गया था? लॉर्ड विलियम बेंटिक को बनाया गया था। किसे बनाया गया था? Lord William Bentinck. आंसर क्या हो जाएगा? बी आंसर हो जाएगा। और देखते हैं भाई बी आंसर लगाने वाले लोगों की संख्या क्या रही, तो बी आंसर सत्तर परसेंट लोगों का रहा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा स्थापित सुप्रीम कोर्ट में अन्य न्यायाधीशों में कौन शामिल नहीं था? चैम्बर्स, हाइड, लिमेस्टर या एलिजा इम्पे। क्या आंसर होने वाला है? जल्दी से बताइएगा भैया। आपको पता है भाई रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा आपके यहाँ पर एक सुप्रीम कोर्ट की स्थापना करने की बात की गई थी, और ये सुप्रीम कोर्ट कब स्थापित हुआ था? सत्रह सौ चौहत्तर में। यहां पर आपको पता है भैया सर एलिजा इम्पे जो था ये आपका मुख्य न्यायाधीश था, चीफ जस्टिस था, जबकि अन्य न्यायाधीश में चैम्बर्स, लिमेस्टर और हाइड थे। आंसर क्या हो जाएगा? डी आंसर हो जाएगा। और डी आंसर देख लेते हैं भाई कितने लोगों ने लगाया है, तो डी आंसर तिहत्तर परसेंट लोगों का रहा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइए किस एक्ट के पारित होने के कारण लॉर्ड नॉर्थ और फॉक्स की मिलीजुली सरकार को त्याग पत्र देना पड़ा था? बताइए। Regulating act, act of settlement, Pitt's of India, इनमें से कोई नहीं। क्या आंसर होने वाला है भाई? पहली बार ऐसा हुआ था कि भारत के संबंध में किसी एक्ट को पारित किया जाना था और उस एक्ट को पारित करते समय इंग्लैंड के अंदर सरकार गिर गई थी। तो ये पहला ही मौका था। और ये कौन सा एक्ट था? तो आपको यहां पर याद रखना है Pitt's India Act. Pitt's India Act को पारित करने के लिए लॉर्ड नॉर्थ ऑफ फॉक्स की मिलीजुली सरकार जो थी वो इंग्लैंड में गिर गई थी। आंसर क्या होने वाला है? सी आंसर कितने लोगों ने लगाया? तो भाई सत्तावन परसेंट। अगला क्वेश्चन आपके सामने बताइए, बोर्ड ऑफ कंट्रोल यानी नियंत्रक मंडल का गठन कब किया गया? बोर्ड ऑफ कंट्रोल का गठन कब किया गया था? जल्दी से बताइएगा। बोर्ड ऑफ कंट्रोल का गठन किससे किया गया था? तो भैया देखिए, बोर्ड ऑफ कंट्रोल नियंत्रक मंडल की अगर हम बात करते हैं तो इंग्लैंड के अंदर एक नियंत्रक मंडल का गठन सत्रह सौ चौरासी के पिट्स इंडिया एक्ट से किया गया था। किससे किया गया था? सत्रह सौ चौरासी का जो पिट्स इंडिया एक्ट था उसके द्वारा आपके यहां पर नियंत्रक मंडल का गठन किया गया। आंसर यहां पर बी होने वाला है। कितने लोगों ने लगाया? तो अस्सी परसेंट। अगला क्वेश्चन आपके सामने बताइएगा क्या होने वाला है। निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल चींटी के डंक में पाया जाता है? बताइए, चींटी के डंक में इनमें से कौन सा एसिड पाया जाता है? बड़ा आसान सा क्वेश्चन है भाई, जल्दी से पटक देंगे। चींटी के डंक में मौजूद आपके कौन सा अम्ल होता है? फॉर्मिक, मैलिक, पक्लोरिक या नाइट्रिक? तो भैया यहाँ पर मैलिक अम्ल तो मैं अभी अभी बता के आया था, सेब और केले में पाया जाता है। यहाँ पर फॉर्मिक एसिड की बात करें तो फॉर्मिक एसिड जो है ये आपके चींटी के डंक या फिर जो मधुमक्खी वगैरह होते हैं उनके डंक में पाया जाता है फॉर्मिक एसिड। आंसर ए कितने लोगों ने लगाया है? तो नब्बे परसेंट लोगों का आंसर ए रहा। अगला क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है, बताइएगा मूसी तथा भीम नदी किसकी सहायक नदियां हैं? बताइए भाई, मूसी और भीम या मूसी और भीमा ये किसकी सहायक नदियां हैं? जल्दी से बताना है आपको। मूसी तथा भीमा ये किसकी सहायक नदियां हैं? चलिए जल्दी से अब तक कमेंट करके बताइएगा, पुस्ताज घास के मैदान कहां पाए जाते हैं? पुस्ताज घास के मैदान कहां पर पाए जाते हैं? और यहां पर क्या आंसर लगने वाला है? मूसी और भीमा किसकी सहायक नदियां हैं? तो ये आपको याद रखना है, ये कृष्णा की सहायक नदियां हैं। किसकी हैं ये? कृष्णा की। यानी आंसर क्या लगने वाला है? बी आंसर लगने वाला है। ठीक है, चलिए एक और क्वेश्चन है आपसे, जल्दी से मुझे बताइएगा, राज्यों के बजट का उल्लेख, राज्यों के बजट का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? पुस्ताज कहाँ पाए जाते हैं? तो हंगरी के क्षेत्र में पाए जाते हैं। राज्यों के बजट का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? जल्दी से बताइएगा। राज्यों के बजट का उल्लेख, राज्यों के बजट का उल्लेख 112 में तो केंद्र का है, भारत का बजट है ना, और राज्यों के बजट का उल्लेख किसमें है? तो 202 में है, नोट कर लेना कहीं पर, ठीक है। अनुच्छेद 202 जो है वहां पर राज्यों के बजट का उल्लेख किया गया। आंसर क्या लग जाएगा? बी आंसर कितने लोगों ने लगाया था? तो भाई बी आंसर यहाँ 90 परसेंट लोगों का रहा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइएगा प्रोटीन को कितने अमीनो एसिड से इकट्ठा किया जाता है? बताइए प्रोटीन को कितने अमीनो एसिड से इकट्ठा किया जाता है? भाई आपको पता ही है कि प्रोटीन जो है, प्रोटीन की सबसे छोटी इकाई जो होती है उसको अमीनो एसिड या अमीनो अम्ल कहा जाता है। और प्रोटीन को कितने अमीनो एसिड से प्राप्त किया जाता है? तो ऑप्शन में 10 दे रखा है, 5 दे रखा है, 20 दे रखा है और 15 दे रखा है। सही आंसर क्या लगने वाला है? तो भैया 20 अमीनो एसिड है ना, 20 अमीनो एसिड जब आपस में मिलते हैं तो फिर प्रोटीन मिलता है। याद रखिएगा प्रोटीन को बॉडी बिल्डर यानी शरीर निर्माता भी कहा जाता है, है ना। अच्छा मुझे जल्दी से बताइएगा प्रोटीन के निर्माण में कौन सा सहायक तत्व होता है? ऑप्शन है आपके लिए ऑक्सीजन, ऑप्शन है आपके लिए नाइट्रोजन, ऑप्शन है आपके लिए CO2, या फिर ऑप्शन है कोई नहीं। जल्दी से बताओ प्रोटीन के निर्माण के लिए इनमें से कौन सा तत्व जिम्मेदार होता है? बहुत बढ़िया शिवम जी, बहुत बढ़िया, नाइट्रोजन, ठीक है। नाइट्रोजन आपको याद रखना है कि नाइट्रोजन जो है ये आपके प्रोटीन का आवश्यक घटक होता है भैया। बिना नाइट्रोजन के आपको पता है कि भैया आपके आपके प्रोटीन का निर्माण नहीं हो सकता। इसीलिए जो ऐसे पौधे होते हैं भैया जिन जो नाइट्रोजन, वातावरण की नाइट्रोजन को डायरेक्ट ग्रहण नहीं कर पाते हैं, तो वहां पर भैया बेसिकली नाइट्रोजन को ग्रहण करने के लिए उनके जड़ों में, है ना, उनके जड़ों में एक बैक्टीरिया पाया जाता है और उससे क्या होता है कि वो नाइट्रोजन स्थिरीकरण का काम करते हैं, नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करते हैं। क्यों? क्योंकि वो जो नाइट्रोजन है वो उनकी वृद्धि में सहायक होती है, ठीक है। यहां पर क्या आंसर लगने वाला है? सी आंसर लगने वाला है। कितने लोगों ने लगाया है सी आंसर? तो भाई सी आंसर यहां पर अट्ठासी परसेंट लोगों का रहा है। भाई जल्दी से बताइएगा वसा की सबसे छोटी इकाई क्या कहलाती है? फैट की सबसे छोटी इकाई क्या कहलाती है? वसा की सबसे छोटी इकाई क्या कहलाती है? जल्दी से बताइएगा। वसा की सबसे छोटी इकाई, देखो यहां पर एक चीज देखिएगा, वसा की सबसे छोटी इकाई जो होती है उसे फैटी एसिड बोल देते हैं, या इसी को आप लोग लिपिड के नाम से जानते हो। ये इसकी सबसे छोटी इकाई है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइए ईसाई मिशनरियों को भारत में प्रवेश की छूट कब दी गई? बताइए मतलब भैया ईसाई मिशनरी जो थे ये बेसिकली धर्म के प्रचार करने वाले लोग होते थे। तो यहाँ पर क्या था कि भारत में ईसाई मिशनरियों को प्रवेश की अनुमति नहीं थी, मतलब ये भारत में आकर अपने धर्म का प्रचार वगैरह नहीं कर सकते थे। लेकिन आपको याद रखना है 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट, ठीक है, 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट, एक मिनट, यहां पर अठारह सौ तेरह, अठारह सौ तेरह के, अठारह सौ तेरह के चार्टर एक्ट, ठीक है, 1813 के चार्टर एक्ट के द्वारा ईसाई मिशनरियां जो थी उन ईसाई मिशनरियों को भारत में प्रवेश की अनुमति दी गई थी, है ना। ये चीज आपको याद रखना है। अठारह सौ तेरह, 1813 के एक्ट के द्वारा ईसाई मिशनरियों को भारत में प्रवेश की अनुमति दे दी गई थी और इसी के बाद में भारत के अंदर ईसाई धर्म बहुत तेजी के साथ में बढ़ा था, ठीक है। यानी आंसर क्या होने वाला है, सी आंसर होने वाला है। कितने लोगों ने लगाया, तो भाई बानवे परसेंट का आंसर सी रहा, ठीक है, हाँ बिल्कुल 1813, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइए कौन राज्यपाल की नियुक्ति करता है। बड़ा आसान सा क्वेश्चन है, जल्दी से बताइएगा। इनमें से कौन राज्यपाल की नियुक्ति करता है? इनमें से कौन राज्यपाल की नियुक्ति करता है, ये आपको बताना है। चलिए बहुत बढ़िया। अरे कोई रिकॉर्डेड क्लास नहीं है, मुझे सबके आंसर यहाँ पर दिख रहे हैं। करमवीर, कल्पना, अजय, शालिनी, नव्या है, प्रिंस, साइलेंट गर्ल, विनोद बिश्नोई, सत साहेब, अक्षय कुमार, नीरू रावत, एम के, अजय, अनीशा कुमारी। मतलब कई लोगों को पता नहीं क्यों लगता है कि रिकॉर्डेड क्लास चला रहे हैं। रिकॉर्डेड अगर चल भी रहा होगा तो आपको तो अपने फायदे से है ना, मतलब ठीक है, आपको केवल फायदा प्राप्त होना चाहिए, ठीक है, आपको केवल क्वेश्चन मिलने चाहिए, आपको इससे क्या मतलब कि वो चीज आपको कैसे प्राप्त हो रही है। वैसे रिकॉर्डेड क्लास नहीं है भाई, मेरी क्लास में देखिएगा मैं पूरी कोशिश करता हूं कि समय वेस्ट ना हो और हम एक घंटे की क्लास में जो भी हम 45-50 मिनट की क्लास लेते हैं उसमें ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन मैं आपको यहाँ पर दे पाऊं, यही मेरा बस होता है, ठीक है। ज्यादातर टाइम होता क्या है, देखो आप और भी क्लासेस के साथ कंपेयर कर सकते हो, 50 मिनट की क्लास जो होती है उसमें कम से कम वो कहते हैं ना कि क्लास तो वो केवल 30 मिनट या 32 मिनट या 35 मिनट ही लेते हैं, बाकी 15 से 20 मिनट वो ऐसे ही निकाल देते हैं बातचीत में, है ना। तो ये चीज यहाँ पर नहीं होती, यहाँ पर मैं फोकस करता हूं ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन कराने की, ठीक है। चलिए यहाँ पर एक चीज देखेगा, आ, क्या बोल रहे हैं खुशी सहरावत, अकी सर ने 1833 बोला, किसका खुशी बोल रहे हैं आप? 1833 किसका? ईसाई मिशनरियों का जो था वो 1813 था, 1813 था, क्लियर है?
क्लियर है ना? अच्छा, दास प्रथा, दास प्रथा 1833 था, ठीक है। चलिए यहां पर राज्यपाल की नियुक्ति तो भारत के राष्ट्रपति लगा दोगे, डी आंसर हो जाएगा। देख लेते हैं भाई डी आंसर कितने लोगों ने लगाया है, डी आंसर कितने लोगों ने लगाया है, तो बानवे परसेंट, ठीक है। आगे की तरफ चलते हैं, अगला क्वेश्चन आपके सामने है। राष्ट्रपति अपनी क्षमादान शक्ति का प्रयोग निम्न में से किस प्रकार के दंड को माफ करने के लिए कर सकता है? पहला मृत्युदंड, दोनों दूसरा सैनिक अदालत द्वारा दिए गया दंड, तीसरा ऐसे मामलों में दिया गया दंड जो संघीय कार्यपालिका के क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आते हो, और चौथा उपरोक्त सभी। क्या आंसर होने वाला है? तो भाई इस चीज को मैं आप लोगों को कई बार क्लियर कर चुका हूं कि राष्ट्रपति तीन मामलों में किसी भी व्यक्ति के पनिशमेंट को माफ कर सकते हो, वो तीन मामले यही हैं। आंसर क्या लग जाएगा? उपरोक्त सभी, यानी क्या आंसर लगाओगे? डी आंसर लगा दोगे भाई। डी आंसर लगाने वाले लोगों की संख्या पचासी परसेंट रही है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, निम्न में से कौन सा संवैधानिक विशेषाधिकार राष्ट्रपति का नहीं है? बताइए, इनमें से कौन सा संवैधानिक विशेषाधिकार राष्ट्रपति का नहीं है? साधारण बिल को पुनर्विचार हेतु लौटाना, वित्तीय बिल को पुनर्विचार हेतु लौटाना, लोकसभा को भंग करना, प्रधानमंत्री की नियुक्ति करना। क्या आंसर होने वाला है? इनमें से कौन सा अधिकार राष्ट्रपति को प्राप्त नहीं है? तो भैया देखिएगा, यहां पर अगर हम बात करते हैं तो जैसे आपको याद होगा धन विधेयक और संशोधन विधेयक जो होते हैं वो पुनर्विचार के लिए नहीं लौटाए जा सकते। यहां पर उसी प्रकार वित्तीय बिल, यानी कि आपके धन विधेयक भी तो वित्तीय बिल होता है, तो यहाँ पर वित्तीय बिल को पुनर्विचार के लिए नहीं लौटाया जा सकता। आंसर बी। बी आंसर कितने लोगों का रहा तो पचपन परसेंट। याद रखिएगा धन विधेयक जो होता है ना वो एक प्रकार का वित्त विधेयक होता है और इन्हें पुनर्विचार के लिए वापस नहीं लौटाया जा सकता। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइएगा क्या होने वाला है। क्रिप्स मिशन को उत्तर तिथीय चेक किसने कहा था? बताइए, क्रिप्स मिशन को उत्तर तिथीय चेक किसने कहा था? पोस्ट डेटेड चेक किसने कहा था, जल्दी से बताएंगे। चलिए यहां पर क्या आंसर होने वाला है? महात्मा गांधी, ठीक है। महात्मा गांधी ने भाई क्रिप्स मिशन के बारे में ये कहा था कि ये एक उत्तर तिथीय चेक है, पोस्ट डेटेड चेक है, मतलब चेक तो आपको आज ही दे दिया गया लेकिन वो कैश कब हो पाएगा इसकी कोई डेट नहीं है, ठीक है। बाद में जवाहरलाल नेहरू आए और उन्होंने क्या किया, इसी लाइन में कुछ और जोड़ दिया और उन्होंने कहा कि क्रिप्स मिशन के द्वारा दी गई रिपोर्ट ऐसा उत्तर तिथीय चेक है जो एक डूबते हुए बैंक पर दिया गया है। तो दोनों कथनों पर ध्यान देना। अगर केवल ये पूछा जाता है कि उत्तर तिथीय चेक किसने कहा तो महात्मा गांधी, और ऐसा उत्तर तिथीय चेक जो एक टूटते या डूबते या दिवालिया बैंक पर दिया गया ये किसने कहा तो पंडित जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। ये आपको याद रखना है। यानी आंसर यहां पर क्या लग जाएगा, ए आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा, ठीक है भाई। चलिए आज भैया मैं आपके लिए इतने ही क्वेश्चन यहां पर लाया था, है ना। थोड़ी तबीयत अभी मेरी डाउन चल रही है, तबीयत सही नहीं है, तो इसी वजह से थोड़ा सा अभी यहाँ पर क्लास में हल्के हल्के मैं बोल पा रहा हूँ, है ना, लेकिन जल्दी ही हमारी जो तबीयत है वो रिकवर हो जाएगी और तबीयत के रिकवर होते ही आप क्लास में दोबारा से वही चीजें देख पाएंगे, ठीक है। तो भैया थोड़ा एडजस्ट कीजिएगा। आज टॉप टेन का नाम भी मैं बता दे रहा हूँ। तो टॉप टेन में यहाँ पर पहला नाम शिवम, अक्की, शिवानी, साइलेंट गर्ल, रिया, खुशी सहरावत, रानी तुम्हें राजा, शिबू राणा, निधि प्रजापति और पूजा, इनका आंसर है भैया। ये टॉप टेन में लोग रहे हैं आज, ठीक है। टॉप टेन की स्थिति ये रही है, ठीक है। तो थोड़ा सा एडजस्ट कीजिएगा, तबीयत खराब होने की वजह से ऐसा हुआ है, वैसे मुझे कोई दिक्कत नहीं है, कोई बात नहीं, ये क्लास में नहीं लेता ज़्यादा, कोई बात नहीं शिबू जी, कोई बात नहीं। क्लास अगर आपको अच्छी लगती है तो ज़रूर आइए, नहीं लगती तो कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। ये आपकी खुद की स्वतंत्रता है, आपको जैसा अच्छा लगे आप वैसा कीजिए। चलिए फिर आज की क्लास को यहीं पर हम लोग समाप्त करते हैं। कल की क्लास में सेम टाइम सेम जगह दोबारा मुलाकात करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद।